बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर हम transfer learning को सीखेंगे in Python using TensorFlow library. तो टाइम ज़ाया किए बगैर हम जंप इन करते हैं। ये स्क्रीन आपके सामने आपको नज़र आ रही होगी। हमारे पास ये गिटहब के ऊपर सारे के सारे प्रोजेक्ट्स मैंने ऑलरेडी आपको अपलोड कर दिए हुए हैं, ठीक है। सो अगर आप डिस्क्रिप्शन में जाके गिटहब के लिंक पे क्लिक करते हैं तो आपके पास ये सारे के सारे प्रोजेक्ट्स वहाँ पे मौजूद पड़े हुए हैं। हमने क्या करना है आज, transfer learning जो दसवां हमारे पास यहाँ पे एक फोल्डर है, इसके ऊपर क्लिक करना है और basic model of image analysis से स्टार्ट करना है and how transfer learning can actually fine tune this model, और transfer learning के बाद tensorflow हब को हम समझने वाले हैं। तो ये तीन नोटबुक्स को हम अच्छे तरीके से समझेंगे। कोड को मैं ज़्यादा डिटेल में आपको नहीं बताऊंगा एंड, uh, लेकिन बेसिक चीज़ें जो है आपको मैं समझाऊंगा। अब मैं सबसे पहले ये नंबर वन जो मेरे पास basic model for image analysis है इसकी बात करते हैं। ये नोटबुक जो है ये बेसिकली हमने ली है जनाबे वाला फ्रॉम, uh, tensorflow, और इसी वजह से मैंने क्रेडिट्स इन्हें दिए हुए हैं। अगर आप इस नोटबुक पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये tensorflow ऑर्ग के अंदर ये पूरी नोटबुक पड़ी हुई है। रन इन गूगल कोलैब भी आप कर सकते हैं, इस नोटबुक को डाउनलोड भी कर सकते हैं by clicking here, and you can do a lot of stuff. तो यहाँ पे हमने वही काम किया है कि हमने नोटबुक ऑनलाइन से ली है and then we are learning now कि इस नोटबुक के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें हैं, and then we will implement the similar kind of structure for our project जो इंशाल्लाह कल या परसों हम करने वाले हैं ऑन कैगल डेटा कंपटीशन, जिसमें हम इमेज एनालिसिस को बेस्ड ऑन रेजनेट या मोबाइल नेट जो हमारे transfer learning के pre-trained models हैं उनसे हम ट्रेन करेंगे, यानी कि अगले लेक्चर्स के अंदर। अब सबसे पहली बात यह है कि इस नोटबुक को अगर आप गौर से देखें तो यहाँ पे काफ़ी कुछ आपके सामने आएगा एंड मैं इसको रियल टाइम के अंदर आपको रन करके भी दिखाऊंगा, ठीक है। सो, एक तो ये ऑटोमेटिकली रन की हुई पड़ी है क्लासिफिकेशन के नाम से, और मैं इसको कॉपी पेस्ट यहाँ पे करता हूँ और यहाँ पे री रन के नाम से इसे सेव कर देता हूँ, री रन ड्यूरिंग क्लास के नाम से, ठीक है। अब हम इस नोटबुक के ऊपर काम करेंगे, ठीक है जी। तो सबसे पहला काम है जी, हम लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करते हैं as usual, P L T, NumPy, PIL, TensorFlow, Keras, layers and sequential. तो मैं इसको क्लिक करता हूँ, यहाँ से मैंने अपने कर्नल्स आप सेलेक्ट कर लिए। अगर everything, uh, is working fine here तो मेरे सामने ये कुछ इस तरीके से रन हो जाएगी चीज़। Let's see, it's taking some time क्योंकि इंस्टॉलेशन के दौरान काफ़ी कुछ हमें सीखना पड़ता है और कुछ चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा टाइम लेती हैं फर्स्ट टाइम कर्नल स्टार्ट करने से, और कुछ चीज़ें कम टाइम लेती हैं। For me it took only sixteen minutes, uh, sixteen second sorry, क्योंकि ये मैंने, uh, बड़ी देर बाद इसको यहाँ से रन किया। And then we are working on a data set. Data set क्या कहता है? The tutorial uses a data set of about सैंतीस सौ फोटोज, सैंतीस सौ, तीन हज़ार सात सौ फोटोज हैं प्लांट्स की, फ्लावर्स की। फ्लावर्स जो हैं वो भी प्लांट के अंदर ही आते हैं, but we will say flowers की, फूलों की सैंतीस सौ तस्वीरें। And the data set contain five sub directories, one per class. तो फ्लावर फोटो के एक मेन फोल्डर है, उसके अंदर डेजी का है, उसके अंदर डेंडलियन का है, उसके अंदर रोजेस का एक फोल्डर है, उसके अंदर सनफ्लावर्स का है और उसके अंदर ट्यूलिप्स का है। तो हमारे पास पांच कैटेगरीज हैं फ्लावर्स की।
यहाँ पे आपको समझ आ गई होगी कि इमेज का डेटा आपको फोल्डर वाइज मिलता है, ठीक है। तो ये फोल्डर आपके पास एक मेजर है फ्लावर फोटो का, उसके अंदर पांच आपके पास डिफरेंट किस्म के फ्लावर्स की जो हैं वो टाइप हैं, daisy, dandelion, roses, sunflower and tulips, ठीक है। एंड देन इस डेटा को डाउनलोड करने के लिए आपके पास यहाँ पे पाथलिब की लाइब्रेरी आप इंपोर्ट करेंगे। डेटा सेट का यूआरएल ये है आपके सामने, ठीक है, ये यूआरएल है जहाँ से ये डेटा लिया गया है। और ये बेसिकली अगर आप गौर करें यहाँ पे Google A P Is dot down dot com download dot TensorFlow dot org example image, और ये बेसिकली tensorflow की वेबसाइट से हमने यूआरएल ले लिया। फिर हमने क्या किया, एक डेटा डायरेक्टरी बनाई, उसके अंदर T F dot Keras utils dot get file करने के बाद हमने ये पूरे का पूरा डेटा फ्लावर फोटोज़ जो यहाँ पे अगर आप देखें इस, इस तरीके से हमने इसको टार की फाइल को यहाँ पे सेव कर लिया। टी ए आर भी एक किस्म की जिप्ड फाइल होती है, जैसे टी जी जी होती है, ठीक है। एंड देन हमने ओरिजिनल, ओरिजिन जो है वो डेटा सेट की यू आर एल से ली ये फाइल, यानी कि ये नाम हमने दिया, ओरिजिन यहाँ से लिया और एक्सट्रैक्शन इसकी कर ली, यानी कि हमने जिप फाइल को ओपन कर लिया, ठीक है। And then data underscore directory is equal to path lib dot path data directory with suffix. तो हमने क्या किया, डेटा डायरेक्टरी विद सुफिक्स जो है, सफिक्स या सुफिक्स इसे बोला जाता है, उनके थ्रू इसे रन कर लिया। मैं इसको रन करूंगा तो ये डेटा ऑटोमेटिकली ऑनलाइन सर्वर से डाउनलोड हो रहा है and it will take a lot of time. Reason क्या है, अगर आप गौर करें हमारे पास तीन तीन छः तीन नौ, तो ये मेरे पास तकरीबन अगर आप गौर करें दो सौ अट्ठाईस एम बीज़ का डेटा है, ठीक है। So it will take some time, अगर आप गौर करें एक दो तीन एक दो तीन एक दो तीन something like that, and it will take some time. For me it it will take around one minute और सो, ठीक है। जैसे मीन वाइल ये डाउनलोड हो रहा है, ऑब्वियसली मैंने पिछली नोटबुक के अंदर ऑटोमेटिकली डाउनलोड किया हुआ था, उसको मैं यहाँ से बंद कर देता हूँ। यहाँ से हम देखते हैं ये डेटा डाउनलोड हो रहा है। अब डेटा तो डाउनलोड हो गया, ये नोटबुक आपके पास अवेलेबल भी है, आप अभी रन ना कीजिएगा बिकॉज एक चीज़ याद रखें कि ये जो नोटबुक हम रन कर रहे हैं it will take a lot of G P U power and C P U power. आप कैसे कर सकते हैं, आप इसी नोटबुक के ऊपर अगर आप देखें आप इसे गूगल कोलैब में रन कर सकते हैं यहाँ पे क्लिक करने के बाद, ठीक है। सो आप गूगल कोलैब में रन कीजिएगा अगर आपका सिस्टम बहुत हैवी नहीं है। मेरे सिस्टम पे मुझे यकीन है कि इट विल वर्क इंशाल्लाह। सो इस वजह से मैं इसको यहाँ पे रन कर रहा हूँ। जैसे ही मैंने इसके डेटा को डाउनलोड किया तो मेरे पास डेटा डाउनलोड हो गया, लेकिन अगर आप गौर करें यहाँ पे डेटा नहीं आया। डेटा डाउनलोड हो के मेरे पास रैम के ऊपर कैशे के अंदर या कैश के अंदर सेव हो गया। So the data is not actually downloaded in my PC, लेकिन डाउनलोड होके रैम के अंदर, नोटबुक की रैम के अंदर वो सेव हो चुके हैं, ठीक है। अब आपकी असाइनमेंट ये है, आपने क्या करना है, यहाँ पे मैं असाइनमेंट लिख देता हूँ। असाइनमेंट ये है, download the data in your PC, change some commands. आपने इस नोटबुक की कोई कमांड्स चेंज करनी है जिससे आपका डेटा जो है वो पीसी के अंदर डाउनलोड हो के एज अ फोल्डर्स यहाँ पे आ जाए। मैंने नहीं किया because I don't need to do that, मैंने सिर्फ समझाने के लिए आपको बताना है, सो वी विल सी।
After downloading you should know copy of data set available, there are 3670 total image, ठीक है, 3670 टोटल इमेज है और आपको पता है कि लेंथ की कमांड लगा के आप चेक कर सकते हैं। जेपीजी के अंदर आपकी फाइल है। हमने क्या किया है कि डेटा डायरेक्टरी के अंदर ग्लोबली हमने चेक किया है किस तरीके से जेपीजी फाइल कितनी है, यानी कि हमने सर्च की है कि जेपीजी फाइल्स हमारे पास कितनी है और इमेज काउंट यहाँ पे प्रिंट किया, दैट इज़ 3670 फोटोज़, ठीक है। अब 3670 फोटोज़ हैं, मैंने स्टार्ट में बोला था 3700 फोटोज़, तो यूजुअली हम राउंड ऑफ फिगर जो है यहाँ पे बोलते हैं, बट इट्स फाइन अगर 3670 भी है। Then you can actually print all the things from roses, और फिर बाद में स्ट्रिंग यहाँ पे रोजेज़ की इमेज 1 2 3 4 जितनी भी आपके पास आती है वो आप प्रिंट कर सकते हैं। तो मैं जब इसको प्रिंट करता हूँ तो मेरे पास रोजेज़ की ये वाली इमेज आ रही है। ये पहली इमेज है रोजेज़ की और ये दूसरी इमेज है अगर मैं इसको रन करूँ, क्योंकि स्ट्रिंग 0 से स्टार्ट होती है। ये तीसरी इमेज है और ये चौथी इमेज है मेरे पास। So I can just look into the roses और मेरे पास ये रोजेज़ की इमेजेस इस तरीके से आ जाएंगी। सो यहाँ पे मैं ज़ीरो रहने देता हूँ अभी के लिए, because I have actually printed this thing. और ये पिल एक कमांड है जो बेसिकली आपके पास इमेजेस के लिए पिल्लो लाइब्रेरी के थ्रू यूज़ होती है इनसाइड योर एनवायरनमेंट। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं। हमने यहाँ पे, अ, कोई और स्ट्रिंग को भी प्रिंट कर सकते हैं, जैसे मैं ये, ये मैंने यहाँ पे प्रिंट किया 4 को, ये मैं 5 को करता हूँ। So we can print different kind of roses. अब हम ट्यूलिप्स को अगर प्रिंट करना है तो यहाँ पे ट्यूलिप्स कर देंगे सिंपली, तो ये ट्यूलिप्स आ गए। अगर मैंने ट्यूलिप्स की जगह पे डेंडलियंस वगैरह को करना है तो मैं यही कमांड उठाऊंगा और मैं यहाँ पे लगाता हूँ इसको कमांड को, अ, print images from dandelion, spelling उसके मैं देख लेता हूँ, मेरे ख्याल से यही है, यस। तो ये मेरे पास डेंडलियन आ गए। तो आप कोई भी इमेज यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं from all the flower types, जो मैं स्क्रॉल अप करके आपको दिखाता हूँ। डेजी भी है, डेंडलियन भी है, रोजेज भी है, सनफ्लावर भी है, ट्यूलिप्स भी हैं। लेट्स प्रिंट आउट सनफ्लावर्स। अब मैं क्या करता हूँ जनाबे वाला, यही कोड उठाता हूँ, कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट किया, यहाँ पे मैं लिखता हूँ सनफ्लावर, सनफ्लावर लिखा, इसको मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, and here comes the error, sunflowers I think so, yes it's sunflowers, ठीक है। तो ये एरर नहीं होनी चाहिए by the way. So this is the image for sunflower, right. तो इस तरह का आपके पास डेटा मौजूद है जो इमेजेस का है। अब हमारा काम क्या है, हम कैरास यूटिलिटी या कीरास या कीडास भी इसको मैं बोलता हूँ, कैरास को यूज़ करके tensorflow के अंदर से हम क्या करेंगे, इस डिफाइन करेंगे डिफरेंट किस्म के पैरामीटर्स और अपना डेटा जो है लोड करेंगे ऑन ए data loader thing. For example हमारे पास 32 इमेजेस को हम इकट्ठे चलाएंगे, यहाँ पे 180 बाय 180 की इमेज की हाइट एंड विड्थ करेंगे। तो ये जितना भी डेटा है उसको अपने मुताबिक हम लोड भी करेंगे, प्री प्रोसेस भी करेंगे, and we can do a lot of other things. और यहाँ पे उन्होंने लिंक दिया हुआ है, अगर आपको नहीं पता कि लोड कैसे करना है, प्री प्रोसेस कैसे करना है, डेटा लोडर क्या होते हैं, बाकी क्या चीज़ें होती हैं, then you can click on this link. ये आपको एक ऐसे ट्यूटोरियल पे ले जाएगा जहाँ पे आपको बेसिक्स ऑफ tensorflow आ जाएंगी। फॉर नाउ आई एज्यूम के पिछले लेक्चर्स को सुनने के बाद यू नो कि यहाँ पे क्या चल रहा है। मैं इसको रन करता हूँ। ये मैंने सिर्फ ऑब्जेक्ट्स डिसाइड किए कि मेरे ये ये पैरामीटर्स हो सकते हैं। For you it could be different, आप 16 भी कर सकते हैं और 180 को बाय 180 को डिफरेंट भी चेंज कर सकते हैं। अब आपको भी पता है कि it's a good practice to use validation split when developing your model. तो 80-20 का हम वैलिडेशन स्प्लिट कर रहे हैं। 80% of the training images will be use for training and 20% for the validation. अब आपको भी पता है कि ट्रेनिंग क्या होती है, वैलिडेशन क्या होती है। मैं अगेन मिसाल देता हूँ, जब आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं ना, पढ़ाते पढ़ाते क्लास में उनसे कोई बात पूछ रहे हैं, दिस इज कॉल्ड ट्रेनिंग। और अगर वो बच्चा सही से जवाब दे रहा है तो उसकी बेस पे उसकी एक्यूरेसी 100% होगी और उसका लॉस कम होगा, ठीक है, यानी कि गलती कम होगी, पूरे के पूरा एक्यूरेट है। अगर पढ़ाते पढ़ाते वो बच्चा जो है 80% सही जवाब दे रहा है, 20% गलत दे रहा है, तो दिस इज 80-20 थिंग इन साइड कि उसकी लॉस और एक्यूरेसी कितनी है। अब दूसरी साइड पे चलते हैं। अब आप एक से डेढ़ हफ्ते के दौरान दौरान क्विज रख लेते हैं और उस क्विज का दोबारा से पूछते हैं, अभी बताओ क्या क्या इसके आंसर हैं। वो हो गया वैलिडेशन स्प्लिट, यानी कि आप बच्चों को सवाल दिखाए बगैर बच्चों से पूछते हैं कि क्या प्रेडिक्ट कर रहे हैं। Same goes with the validation and training split here. हमने क्या किया, 80% जो है वो ट्रेनिंग के लिए इमेज रख ली और बाकी हमने वैलिडेशन के लिए रख ली। और यहाँ पे हमने ट्रेनिंग डेटा सेट डिफाइन कर दिया। कैसे, अब देखिएगा, T F dot Keras utils dot image data set from directory, जो हमारा फोल्डर है जिसके अंदर तस्वीरें सेव हैं, वहां से हमने डेटा उठाना है। नाम है उसका डेटा डायरेक्टरी। वैलिडेशन स्प्लिट इसमें से 0.2 का करना है और सबसेट हमने ट्रेनिंग के बेस पे कर देना है, ठीक है। एंड देन सीड जो है 123, यानी कि जब एक दफ़ा इसको रन कर दिया, बार बार भी रन करेंगे तो सेम इमेजेस ही स्प्लिट के अंदर जाएंगी। मिसाल के तौर पे सैंतीस सौ, अ, छत्तीस सौ कुछ इमेजेस आपके पास जो हैं, मतलब 3700 इमेजेस हैं। आप क्या करते हैं, जब एक दफ़ा 80% साइड पे कर दी, वही बार बार 80% साइड पे हो, this, this thing can be controlled with seeding. Seeding का मतलब होता है रैंडम स्टेट जिस तरीके से काम करती है। इमेज का साइज हमने यहाँ पे बता दिया, इमेज हाइट इमेज विड्थ जो हमने डिफाइन किया था 180 बाई 180 लेना है, एंड देन बैच साइज भी हमने बता दिया। हमने अब क्या किया है, जितना भी फोल्डर में डेटा था डेटा डायरेक्टरी के अंदर, डेटा डायरेक्टरी कहाँ पे है, I can actually show you. जब हमने ऊपर डेटा को लोड किया था, this is called data directory. हमारा सारा डेटा एक डेटा डायरेक्टरी के ऑब्जेक्ट के अंदर आ गया था। यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा कि ऑब्जेक्ट के अंदर जब हमारा डेटा आया, how does it look like. अब जैसे ही ऑब्जेक्ट के अंदर हमारा डेटा आया था, लेट मी सी, यहाँ पे अगर आप चेक करें तो ये बेसिकली केरास के अंदर आपके पास ये डेटा सेट डाउनलोड हो चुका था। सो, बट मैं इसके बारे में अभी डिस्कशन नहीं करता, अभी हम आगे चलते हैं, इसको मूव करते हैं। डेटा डायरेक्टरी की बात हो रही थी तो to stay on the topic I would say कि यहाँ पे इमेज हाइट और इमेज विड्थ प्लस हमने क्या दे दिया, यहाँ पे सारी डिटेल हमने प्रोवाइड कर दी, batch size, batch images, everything is here. करने के बाद जैसे मैं इसे रन करता हूँ ना, अब जिस तरह का भी डेटा पड़ा हुआ है ना वो ऑटोमेटिकली रीसाइज हो जाना है इन साइजेस के ऊपर, ठीक है। तो that's the beauty of using this function called utils dot image data set from directory, and then you can provide image size, batch size, and it will work like this. अब क्या हुआ है, 3670 इमेजेस हैं, ये फाइल्स बिलोंग करती हैं 5 क्लासेस से, ठीक है। इसमें से 2936 हमने यूज़ कर ली हैं फॉर ट्रेनिंग। अब ट्रेनिंग के लिए अगर 2936 हैं तो बाकी जितनी भी हैं वो सारी की सारी वैलिडेशन के अंदर यूज़ हो रही हैं, ठीक है। सो इसको अगर आपने कैलकुलेट करना है तो आप वैलिडेशन डेटा सेट को इस तरीके से बना सकते हैं। यहाँ पे सबसेट आप प्रिंट करते हैं, छत्तीस सौ सत्तर टोटल इमेजेस हैं, 5 क्लासेस के हैं, 734 बचती हैं जी वैलिडेशन के लिए, यानी कि 734 इमेजेस ऐसी इमेजेस हैं जो हमने मॉडल को तब देनी है जब वो मॉडल इन 3670 में से 2936 पे ट्रेन हो जाएगा। यानी कि इतनी इमेजेस पे जब ये ट्रेन हो गया फिर हमने कहना है हाँ भाई पकड़िए इमेज, बता हमें ये सनफ्लावर है, रोजेज हैं, क्या है क्या नहीं है। और उसके लिए हम क्या करते हैं, हम क्लास के नेम्स भी यहाँ पे प्रिडिक्ट कर लेते हैं, अ, ले आते हैं। हमारे पास 5 क्लासेस हैं, daisy, dandelion, roses, sunflower and tulips. अब आपसे मेरा क्वेश्चन ये है कि ये कौन सी प्रॉब्लम है? उन तो कहोगे बाबा ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। भाई क्वेश्चन ये है, is it a regression problem, is it a classification problem, a binary classification problem, multi class classification problem और मल्टी लेबल क्लास क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम? ये अब आपने सोचना है, ठीक है। और इसका आंसर मैं विद इन फ्यू सेकेंड्स आपको देने वाला हूँ, क्योंकि आगे से आगे मैंने आपको बताते जाना है। और अगर हमारे पास 5 क्लासेस हैं तो एक्टिवेशन फंक्शन कौन सा यूज़ होगा, that's also a question for you. अगर आप सुन रहे हैं इस लेक्चर को तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, दैट विल शो कि आप कितना अंडरस्टैंडिंग वे में चल रहे हैं। I am putting an eye on the comment section as well. Okay, तो ये मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन है जो मैंने पहले भी बताया, और मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन के लिए हम सॉफ्टमैक्स फंक्शन को यूज़ करते हैं, एक्टिवेशन फंक्शन को at the end. But before that हम पहले डेटा को विजुलाइज करते हैं। हमने अब यहाँ पे क्या किया है, हमने first 9 images of the training data set, training data set की 9 इमेजेस को यहाँ पे प्रिंट किया using a for loop in using
1 22matplotlib, तो हमारे पास रोजेज हैं, डेंडलियंस हैं, ट्यूलिप्स हैं, सनफ्लावर है, डेंडलियन है, रोजेज हैं, डेंडलियन है, रोजेज हैं, ट्यूलिप्स हैं। यानी कि हमारे पास जो इमेजेस आ रही हैं वो कुछ इस तरीके से आ रही हैं। अब इस इमेज में देखें वो पीछे फ्लावर कहीं पे छुपे हुए हैं, but still this image has been classified as roses. अब रोजेज का मतलब नहीं है कि ये जो गोरियां बीच में इनका नाम रोज़ है, ये रोज़ वो नहीं है। रोजेज का मतलब ये है कि ये जो पीछे फ्लावर्स हैं, ठीक है, ये जो पीछे नज़र आ रहे हैं आपको। सो, ये ब्यूटी है neural network की, अगर वो ट्रेन अच्छे तरीके से हुआ है, they can actually, it can actually identify, right. Let's see. अब हमारे पास हमने केरास को ये मॉडल के अंदर फिट करने के लिए हमने ये प्रॉपर इमेज का बैच दे देना है। अब हम क्या कर रहे हैं, you will pass these data set to Keras model dot fit method for training later in this tutorial. If you like, you can also manually iterate over the dataset and retrieve batches of the images. ठीक है, आप मैनुअली भी इटरेट कर सकते हैं, बट यूजुअली क्या होता है, आप इस तरीके से बैचेस ऑफ द इमेजेस देख सकते हैं। जैसे ये मैंने 32 पहले एक दफ़ा रन होंगी, फिर अगली दफ़ा 32 रन होंगी, फिर अगली इटरेशन में 32, तो हम हर दफ़ा बैच साइज 32 रखेंगे। यानी कि एक दफ़ा 32 इमेजेस रन की, फिर दूसरी दफ़ा 32, फिर तीसरी दफ़ा 32, फिर इस तरीके से जब तक ख़त्म नहीं हो जाती ट्रेनिंग के लिए 32 की 32 इमेजेस यूज होंगी। ठीक हो गया, लेट्स गो अहेड। अब हमने क्या करना है, the image is a tensor of the shape बत्तीस एक सौ अस्सी बाई अस्सी मल्टीप्लाइड बाई थ्री। tensorflow के अंदर टेंसर क्या होता है, ये बेसिकली आप ये कह लें कि एक डेटा टाइप है, जैसे अरे होती है ये उसी तरीके से ही है, लेकिन ये अरे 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 भाई वाली अरे नहीं है, ठीक है, वो कराची वाली अरे नहीं है ये basically. I have few cousins from Karachi, तो वो जब भी आते हैं वो अरे बहुत बोलते हैं, अबे और अरे। तो ये बेसिकली आप भी मुझे बता सकते हैं कि ये वो वाली अरे है कि नहीं। बाय द वे, जैसे नमपाई के अंदर अरेज थी, 1 dimensional, 2 dimensional, 3 dimensional and then multi dimensional arrays, इसी तरीके से टेंसर्स जो हैं ये डेटा टाइप होती है tensorflow के लिए और पाईटॉर्च के लिए, ठीक है, दो लाइब्रेरीज के लिए। अब 1 डायमेंशन भी है, 2 डायमेंशन भी है, 3 डायमेंशन भी, 4 डायमेंशन भी। यहाँ पे जो हमारे पास टेंसर ऑफ द शेप आ रहा है, हमारे पास 32 साइज है एक बैच का, 180 बाय 180 की इमेज है। 3 क्यों है ये कोई मुझे बता सकता है? यहाँ पे 3 क्यों है, ये 3 क्यों है यहाँ पे, ये यहाँ पे ये वाला 3। This, this is a batch of 32 images shape of 180 by a 180 multiplied by 3. The last dimension refer to the color channels, RGB colors हैं ये। अगर ये बाइनरी होता तो यहाँ पे क्या होता, you know well. Gray scale होता तो क्या होता, you know very well. So you should know about the RGB tones, ठीक है। तो ये 3 का मतलब है कि रेड, ग्रीन और ब्लू को मिला के 3 चैनल्स की ये इमेजेस हैं। The label batch is a tensor of the shape 32। तो हमारे पास जो सिर्फ बैच है वो 32 है, जो इमेज है, इमेज बैच, वो हमारे पास ये है और अकेली इमेज का साइज ये है। तो हमने क्या किया, इमेज बैच, लेबल बैच को यहाँ पे ट्रेनिंग डेटा सेट के अंदर देखा।
ठीक है। अब हमने क्या किया, you can call dot numpy on the image batch and label batch tensors to convert them to numpy N D array. यानी कि शायर इस, शायर इस शेर में ये कहना चाह रहा है कि आप इसी डेटा सेट को नमपाई एरे के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। समझ आ गई है? मैं इतना स्लो इस वजह से बोल रहा हूँ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਕੰਨਾਂ 'ਚ आवाज़ पहुंच जाए कि ये हम कर क्या रहे हैं। ठीक है, one dimensional array, two dimensional array, three dimensional array और अरे अगर आपको ये समझ आ रही है that means you are actually going well. और अगर आपको ये बातें समझ आ रही हैं इसका मतलब आप इस कोर्स में सही जा रहे हैं। अगर आपको नहीं समझ आ रही तो please little bit move forward, move backward, not forward, backward जाएं और अपने लूप को ऑप्टिमाइज करके आएँ, यानी कि दोबारा से पिछले लेक्चर सुने ताकि आपको इसकी समझ आ जाए। Okay, now we will configure the data set for performance. Configure करने के लिए हम क्या करते हैं, डेटा सेट को कैश के अंदर सेव कर लेते हैं, यानी कि जब एक दफ़ा ईपॉक रन कर जाए तो मेमोरी के अंदर उनको बार बार आप लोड ना करने पड़-, करना पड़े। ठीक है, इसको मैं बताता हूँ। Make sure to use buffered prefetching. Prefetching क्या होती है? So you can yield data from disk without having I O become blocking. इससे यह होता है कि अक्सर औकात जब आप बार बार इमेजेस को रीड कर रहे होते हैं तो आपकी इमेजेस सही तरीके से काम नहीं करती। But there are two important methods you can use for loading data. The first one is data set cache, second one is data set prefetch. अब दोनों में क्या फ़र्क है इसको देखते हैं। और ये कॉन्सेप्ट बहुत ज़रूरी है आपके लिए समझना अगर आप tensorflow की लाइब्रेरी को image classification के टास्क के लिए यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, we will do one thing. Dataset dot cache या cache keeps the image in memory after they are loaded off the disk or loaded off disk during the first epoch. ये क्या करता है, जब फर्स्ट ईपॉक पे एक दफ़ा रन होगी ना इमेज तो इसने मेमोरी में रखनी है। मैं मिसाल देता हूँ, आपके पास हैं 3670 इमेजेस, उनमें से 2900 समथिंग यानी कि 3000 के करीब इमेजेस आपके हर ईपॉक में से गुजरनी है ऐसे करके, और वैलिडेशन की भी 900 समथिंग गुजरनी है, 700 समथिंग। सो इन टोटल 3670, 3670 इमेजेस जिनका साइज 180 बाई 180 पिक्सल्स है, तीन लेयर्स हैं आरजीबी की, 32 बाई 32 के बैच साइजेस में हर ईपॉक में से गुजरनी है ना, तो ईपॉक की मत बच जानी है। डेटा सेट डॉट कैश क्या करती है, हर दफ़ा जो आपकी इमेजेस दोबारा से रीड करनी पड़ती थी वो एक दफ़ा ईपॉक में आपने रीड कर ली तो नेक्स्ट ईपॉक में आपको दोबारा से रीड करने की ज़रूरत नहीं है। The system will keep those images, those data set inside the memory. That's why you need to use dataset dot cache या कैशे। समझ आ गई है? तू समझा? नहीं, तू नहीं समझा। क्या ख्याल है, समझ गए हैं? तो ज़रा कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं, लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर दिया करें, ज़रूरी नहीं है यार हर दफ़ा कहना पड़े। I know कि there are not a lot of people who are actually at this stage of learning, लेकिन एडवांस पढ़ाने का मकसद ही ये होता है कि लोग समझ पाएँ कि आगे जहान और भी हैं। Let's go back to our topic now.
डेटा सेट प्री फेच क्या होता है, चलें बेसिकली मैं ये बता देता हूँ आपको ये क्या करता है। This will ensure, data set cache क्या करता है, this will ensure that data set does not become a bottleneck while training your model. If your dataset is too large to fit into memory, you can also use the method to create a, uh, performant on disk cache. तो बेसिकली क्या होता है, आप ये कैशे को आप हार्ड ड्राइव के ऊपर भी क्रिएट कर सकते हैं इंस्टेड ऑफ योर रैम। अगर आपकी रैम बत्तीस जी बी है और उस पर इनफ रैम ही नहीं अवेलेबल, डेटा सेट आपका बहुत बड़ा है, so you can actually do some kind of on disk cache arrangement. ये थोड़ी सी एडवांस लेवल की बातें हैं, but still there is a possibility to do that. Then एक, एक टर्म होती है data set prefetch. This overlaps data pre processing and model execution while training. ठीक है, तो ये क्या करता है, डेटा सेट प्री फेच का मतलब यह है कि आपने एक दफ़ा ही डेटा प्री प्रोसेसिंग कर ली, बार बार नहीं करनी पड़ेगी, and then model execution while training आपके लिए बहुत आसान हो जाती है। So these are two terms which you can do. Okay, अगर आपको चाहिए कि API tensorflow की कैसे काम करती है, you can also read this, this thing here, but I am not gonna click on that for now. एक टर्म होती है जी ऑटो ट्यून। हम यहाँ पे अब क्या करने वाले हैं, हमने ऑटो ट्यून किया किसको, डेटा को हमने ऑटो ट्यून करना है, D F dot data dot auto tune, T F dot data dot auto tune. Auto tune क्या करता है, हमने यहाँ से ट्रेनिंग इमेजेस ली और वैलिडेशन वाली इमेजेस ली, ट्रेनिंग को कैश में डाला, वैलिडेशन को भी कैश में डाला, इनको शफल भी कर लिया। शफल क्या होता है, ताश के पत्ते नहीं होते ऐसे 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 करके आप शफलिंग करते हैं उनकी ताकि मिक्सअप हो जाए। तो हमने डेटा को कैशे में डालते वक्त शफल कर लिया, इंटरमिंगल कर लिया। ये नहीं किया कि रोजेस पहले आ रहे हैं बाद में दूसरी तस्वीरें आ रहे हैं बाद में तीसरी, नहीं, हमने मिक्सअप कर दिया ताकि मॉडल और अच्छे तरीके से ट्रेनिंग करे। वरना तो उसने ये समझ लेना था ना कि जब भी सौ पहली तस्वीरें हैं वो रोजेस हैं, दूसरे सौ वाली डेंडलियंस हैं, तीसरे सौ वाली सनफ्लावर्स हैं, और इसी तरीके से आगे फ्लावर चल रहे हैं। So that is why you need to shuffle, और please always do this shuffling. Then आप प्री फैच भी कर रहे हैं, तो हम क्या कर रहे हैं, अब डेटा को कैश में डाल के शफल भी कर रहे हैं, प्री फैच भी कर रहे हैं, और बफर साइज हमने क्या किया, ऑटो ट्यून कर लिया। अब यहाँ पे कैश क्या करती है, keeps image in memory after they are loaded off the disk during first epoch. और सेम काम हमने यहाँ पे किया, कैश भी किया, प्री फैच भी किया, क्योंकि हम इस पे ट्रेन नहीं कर रहे, so we don't need to shuffle these images. ठीक है, शफलिंग ट्रेनिंग के लिए ज़रूरी है, but if you want to do it's totally up to you, right. हमने जब इसको किया, then prefetch overlaps the data property, जो मैंने आपको पहले भी बताया, और उस पर यह काम हो रहा है। अब ऑटो ट्यून का मतलब ये है कि आपका डेटा बेसिकली इन सारे पैरामीटर्स को ग्रैब करके एक नया डेटा बन गया है, यानी कि ट्रेनिंग डेटा एस और वैलिडेशन डेटा सेट जो है हमारा, ये दोनों अपडेट हो गए हैं यूजिंग दिस फंक्शन हियर, और जिसको हम बफर साइज बोलते हैं, और ऑटो ट्यून की मदद से हमने इसको सारी की सारी इमेजेस को ट्यून करके यहाँ पे ट्रेनिंग डेटा सेट के अंदर सेव कर लेना है। अब मैंने यहाँ पे ये कमांड को रन किया, and it's done. अब हम करते हैं स्टैंडर्डाइज द डेटा। आपको पता है हमने हर इमेज को लेयर स्केलिंग का एक मेथड यूज़ करके 255 पे डिवाइड कर देना, सिंपल। तो उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, नॉर्मलाइजेशन की एक लेयर बना रहे हैं जिसको हमने लेयर्स डॉट स्केलिंग कर लिया। और ये लेयर्स डॉट कहाँ से आया है, अगर सबसे ऊपर जाएं यहाँ पे आपके सामने ये लेयर्स हैं, tensorflow dot keras dot layers dot import layers. मैंने वही चीज़ यहाँ पे डायरेक्टली जो है यहाँ पे लिखी है एंड हियर। सो यहाँ पे आप नॉर्मलाइजेशन लेयर को रन, रन करते हैं, मैं इसको रन करता हूँ एंड देन अब आपने नॉर्मलाइजेशन को कैसे यूज़ करना है, इसके दो मेथड हैं और दोनों तरीके जो हैं वो बेहतरीन तरीके हैं। You can apply to the data set by calling data set dot map. आप क्या कर सकते हैं, नॉर्मलाइज डेटा सेट अब आपने बनाना है, ट्रेनिंग डेटा को लिया, डॉट मैप लगाया और यहाँ पे लैम्डा फंक्शन यूज़ करके आपने नॉर्मलाइज कर दिया सारे के सारे एक्स को, ठीक है, ट्रेनिंग डेटा के अंदर ट्रेनिंग डेटा के फीचर सारे के सारे आपने नॉर्मलाइज कर दिए। और यहाँ से इमेज बैच और लेबल बैच लिया, next iteration normalise data set पे कर दी और फर्स्ट इमेज लेके आपने इस तरीके से इमेज बैच को यहाँ पे कर दिया। And at the end basically ये, ये काम क्या कर रहा है, हर इमेज को वन ओवर टू फिफ्टी फाइव पे डिवाइड कर रहा है, ठीक है, which we have done here, right. अब इसके आगे क्या है, हमने अब बेसिकली हमारे पास डेटा आ गया, मॉडल सारा कुछ हमने अब बनाना है और उसको डिप्लॉय करना है and then we can do a lot of other things as well, image size और ये वो चीज़ें, लेकिन हम बेसिक केरास मॉडल को क्रिएट करते हैं और ये वैसे क्रिएट करेंगे जैसे हमने पहले भी क्रिएट किया था। तो हमने नंबर क्लासेस, क्लासेस का नंबर जो है वो लिया विच इज़ अराउंड फाइव। अगर मैं इसको रन करूं एंड प्रिंट नम क्लासेस तो ये मेरे पास फाइव है। अब ये फाइव क्यों चाहिए, बिकॉज हमें इनपुट शेप देनी पड़नी है। तो ये इनपुट शेप हमने जो है इमेजेस की दे दी और यहाँ पे आउटपुट सॉरी सॉरी हमारे पास नम क्लासेस आनी चाहिए। So what we are doing here, हम मॉडल ले रहे हैं, सिक्वेंशियल लेयर लगा रहे हैं और रीस्केलिंग पहले हमने की यहाँ पे, ठीक है, और हमने कॉन्वोल्यूशन एंड टू डी लेयर यहाँ पे लगाई, मैक्स पूलिंग, फिर कॉन्वोल्यूशन, फिर मैक्स पूलिंग, फिर कॉन्वोल्यूशन, फिर max pooling, flatten, dense and at the end dense layer with num classes. अब हमने ये काम क्यों किया, because this model is actually a convolutional neural network, ठीक है, बेसिकली। तो हमने क्या किया है, इस कॉन्वोल्यूशनल neural network के मॉडल को डिफाइन कर लिया। अब हमने मॉडल को कंपाइल करना है। हम यहाँ पे मॉडल के लिए ऑप्टिमाइजर एडम यूज़ किया और लॉस फंक्शन के लिए हमने स्पार्स कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी को यूज़ किया और लॉजिट्स के साथ हमने किया, ठीक है। So this is a kind of loss function जो हमने यूज़ किया, दिस इज एन ऑप्टिमाइजर और ये हमारा मैट्रिक्स है accuracy because we are doing this model in a way कि हमारे पास convolutional neural network multi class classification को काम कर रहे हैं। ठीक है जी, ओके। नाउ हमारे पास जनाबे वाला यहाँ पे मॉडल समरी हम क्लिक करते हैं और ये हमारे पास मॉडल समरी आ गई। मॉडल समरी हमें क्या बताती है कि डेटा लिया, पहली लेयर ने उसे क्या किया, दूसरी लेयर ने क्या किया, तीसरी लेयर का क्या फंक्शन है, चौथी, पांचवी, छठी लेयर का, सातवीं, आठवीं, नौवीं लेयर का, एंड सो ऑन। अगर आपके पास ये पूरी की पूरी डॉट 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 दे दे तो आप टेक्स्ट एडिटर में इसे ओपन कर लिया करें and here you can see the whole model. Total parameters इस मॉडल के हैं तीन तीन छः, तीन मिलियन पैरामीटर्स हैं, तीन मिलियन पैरामीटर्स। और ट्रेनेबल पैरामीटर्स तीन मिलियन अगर आपके पास हैं, दैट मीन्स आपको इस मॉडल के पैरामीटर्स की बेस पे आप कह सकते हैं ये लार्ज लैंग्वेज मॉडल है, लार्ज मॉडल है, शॉर्ट मॉडल है, स्मॉल मॉडल है, बड़ा मॉडल है, छोटा मॉडल है, या कैसा मॉडल है। कल वाला लेक्चर याद करें जिसमें मैंने आपको pre-trained Models का बताया था और उन pre-trained Models के अंदर एक बात थी कि जो हमारे पास रेजनेट का मॉडल है, ठीक है, उसके अंदर सिक्स बिलियन या कितने ट्रिलियन पैरामीटर्स थे, लेकिन डेंसनेट एक मॉडल आया जिसके पैरामीटर्स रेजनेट से आधे थे लेकिन सेम टाइम और सेम एक्यूरेसी देता था। ठीक है, वो ट्रेनेबल पैरामीटर्स ये वाले पैरामीटर्स होते हैं which I am showing you here. ये वाले पैरामीटर्स वो ट्रेनेबल पैरामीटर्स होते हैं। सो मैं यहाँ पे तीन मिलियन के करीब हमारे ट्रेनेबल पैरामीटर्स हैं, which means this will take a lot of time to train the model. मैं दस ईपॉक्स को अगर ट्रेन करूँ तो मेरे पास ट्रेनिंग डेटा सेट भी है, वैलिडेशन डेटा सेट भी है और ईपॉक्स भी मौजूद हैं, and then it will take around I would say कि तकरीबन तकरीबन ज़्यादा नहीं ना, अभी देख लेते हैं, मैं इसको परसेंट परसेंट टाइम भी लगा देता हूँ ताकि मेरे पास ये मॉडल जो है ये ट्रेन हो जाए, and then we can have a look. मैं इस पर क्लिक करता हूँ जी, ये जी मेरा मॉडल जो है चलना स्टार्ट हो गया and now this convolutional neural network is working. अल्हम्दुलिल्लाह स्पीड अच्छी है सिस्टम की, so it's working totally fine and it's not making any kind of issue here for now. लें जनाब, मेरे पास टोटल ग्यारह इशारिया आठ सेकंड लगे और यहाँ पे जो चीज़ें समझने को आती हैं वो हैं जनाब वैलिडेशन एक्यूरेसी हमारे पास कितनी है, पैंसठ फीसद, और हमारे पास टेस्टिंग एक्यूरेसी कितनी है, निन्यानवे फीसद, और ट्रेनिंग सॉरी ट्रेनिंग एक्यूरेसी और वैलिडेशन एक्यूरेसी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ठीक है, पैंसठ कहाँ पे और कहाँ पे ये निन्यानवे। अगर आप गौर करें तो ये स्टार्ट हुई थी तिरपन से validation accuracy, and for us validation accuracy matters. अब मुझे बताएं ये ओवर फिटिंग है या अंडर फिटिंग है ये वाला मॉडल?
ओवर फिटिंग है या अंडर फिटिंग है। मेन वाले एक क्वेश्चन आया कि यहाँ पे रीस्केलिंग क्यों करी, करी जा रही है, उसकी वजह क्या है। ये मॉडल जब हमने यहाँ पे रखा तो हम बेसिकली यहाँ पे ट्रेन डेटा सेट दे रहे हैं, स्केल्ड या नॉर्मलाइज नहीं दे रहे, ठीक है। सो इस वजह से हमने वो, वो वाली लेयर उसके अंदर ऐड की। So either you can add a layer और you can create a data set. ये बेसिकली ओवरफिटिंग है, ट्रेनिंग पे बहुत अच्छा काम कर रहा है, टेस्टिंग पे अच्छा काम नहीं कर रहा। So now we have to deal with this. लेकिन उससे भी पहले हम अपने जितने भी रिजल्ट्स हैं उन्हें फाइनली हम लिख भी सकते हैं अपने पास और उनको प्रिंट आउट भी कर सकते हैं। लेट्स सी हमारे पास क्या कहता है। ये ट्रेनिंग एक्यूरेसी हमारे पास वन आई है और वैलिडेशन एक्यूरेसी पॉइंट सिक्स सिक्स है। यहाँ पे ट्रेनिंग लॉस पॉइंट जीरो टू है, वन पॉइंट सेवन फोर हमारे पास वैलिडेशन लॉस है, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या हो रहा है, ये ट्रेनिंग पे बहुत अच्छा काम किया, टेस्टिंग पे बेड़ा गर्क हो गया मॉडल का। इसका मतलब है ये ओवरफिट कर रहा है ट्रेन पैरामीटर्स पे। This is called overfitting, right. अब ये ओवरफिटिंग हो गई है। अब इसी ओवरफिटिंग को हम देख भी सकते हैं by using this command which will show you कि कैसे काम कर रही है। ये जनाबे वाला आपके पास, मैं बल्कि इसका साइज़ जो है प्लॉट का थोड़ा सा डिफरेंट कर लूँ, एट बाई एट की बजाय इसको ten by eight, fifteen by eight, here you go. बल्कि एट क्या करना है, फिफ्टीन के बाद इसको फोर पे कर लेते हैं। यस, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन एक्यूरेसी है। ट्रेनिंग एक्यूरेसी बहुत अच्छी जा रही है, वैलिडेशन यहाँ पे ख़राब हो गई है। तो यहाँ से हमारा मॉडल ओवरफिट होना स्टार्ट हो गया सेकंड ईपॉक के थ्रू, और यहाँ पे भी हमारा सेकंड ईपॉक के बाद डिफरेंस स्टार्ट हो गया। It should work in the same way. अगर वो सेम वे में नहीं जा रहा और इनमें फासला बढ़ रहा है, दिस इज कॉल्ड ओवरफिटिंग। जो ओवरफिटिंग की मैंने आपको तस्वीर भी दिखाई थी पिछले लेक्चर के अंदर। सो लेट्स सी, हमारे पास यहाँ पे ये ओवरफिट कर रहा है, और ओवरफिट और बाकी चीज़ों को निपटाने के लिए, निपटाने के लिए हम कौन-कौन से तरीके इस्तेमाल करते हैं, we are going to learn both about those things, ठीक है। ये आप पढ़ लीजिएगा खुद ब खुद, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, डेटा ऑगमेंटेशन। डेटा ऑगमेंटेशन क्या होती है? जब आप रैंडमली तस्वीरों को हॉरिजॉन्टली फ्लिप कर दें, रोटेट कर दें, तस्वीरों को थोड़ा सा घुमा फिरा दें, यानी कि एक ही डेटा को कई डायमेंशन में आप देख लें। मैं अगर ऐसे बैठा हूँ तब भी मैं डॉक्टर अमार ही हूँ, डॉक्टर मैं जानबूझ के लगाता हूँ बिकॉज पीएचडी किया यार, ये तो बनता है ना। मैं ऐसे बैठा हूँ तब भी मैं अमार ही हूँ, मैं ऐसे बैठा हूँ तब भी मैं अमार ही हूँ। तो अगर आप मेरी तस्वीर ऐसे ले लें और उसको थोड़ा सा टिल्ट कर दें तब भी मैं अमार ही हूँ। इसी तरीके से रोज़ ने रोज़ ही रहना है, अगर उसको टिल्ट भी कर दें या उसे आप हॉरिजॉन्टली फ्लिप कर दें, वर्टिकली फ्लिप कर दें, इट डजेंट मैटर। तो यही काम डेटा ऑगमेंटेशन करता है, एक इमेज के मल्टीपल तरीकों से उनकी कॉपीज बना देता है। अब डेटा ऑगमेंटेशन आप केरास डॉट सिक्वेंशियल के अंदर लेयर्स को रैंडम फ्लिप करके हॉरिजॉन्टली रैंडम फ्लिप आप करेंगे, इमेज हाइट और विड्थ और कलर्स वैसे ही रखेंगे और रैंडम रोटेशन भी आप कर देंगे पॉइंट वन की, and at the end random zoom भी कर देंगे, ठीक है। तो हमने जूम भी किया, रोटेट भी किया, फ्लिप भी किया और ये डेटा ऑगमेंटेशन का हमने एक ऑब्जेक्ट बना लिया। अब हम क्या करते हैं, इस ऑब्जेक्ट को फिट करते हैं किसी इमेज के ऊपर और प्लॉट करके देखते हैं कि कैसी नज़र आती हैं इमेजेस। मैं इसको रन करता हूँ, यहाँ पे देखें जी, ये वही इमेज है लेकिन ये थोड़ी सी फ्लिप है अगर आप गौर करें, ठीक है। अगर मैं इसको किसी और इमेज को प्रिंट करूं then it will be easier to understand. ये चेक करें, ये एक इमेज है, ये भी वही इमेज है, ये भी वही इमेज है, फिर ये भी, ये भी, ये भी। Just look into the images, थोड़ी सी डिफरेंट हो रही हैं, थोड़ी सी आपके सामने, अ, किसी तरीके से नजर आएंगी, कभी किसी तरीके से। So this is how you can augment the data, ठीक है। ये तस्वीर पूरी है, यहाँ पे जूम है, यहाँ पे फ्लिप्ड है, ठीक है। So this is how you can augment the data. हमने वही काम किया है। सेकंड, हमने ड्रॉप आउट की लेयर इस्तेमाल की है। वो क्यों करते हैं आपको पता है, रेगुलराइजेशन के लिए। सिर्फ यहाँ पे पॉइंट टू हमने ड्रॉप आउट की लेयर इस्तेमाल की है, and this will actually prevent overfitting, ठीक है। और कैसे ओवरफिटिंग करते हैं? By turning twenty percent of the neurons off. ये एंड पे ना, यहाँ से जो आउटपुट आ रही है ना इन सारी लेयर्स की, उनके बीस फीसद न्यूरॉन्स को ज़ीरो कर देगा, ऑफ कर देगा, जिससे हमारा डेटा ओवरफिटिंग से बच जाएगा, ठीक है। And then after making this model, जिसमें डेटा ऑगमेंटेशन भी आ गई और हमारे पास इस तरीके से ड्रॉप आउट लेयर भी आ गई, ये दो चीज़ें ओवर फिटिंग को कंट्रोल करेंगी। मैं इसको रन करता हूँ। रन करने के बाद सेम मैं मॉडल के कंपाइलर यूज़ करता हूँ और मॉडल की समरी आपको दिखाता हूँ। And this is our model now. आपके पास सिक्वेंशियल लेयर है, यहाँ पे एक सिक्वेंशियल वन लेयर क्या कर रही है, डेटा ऑगमेंट कर रही है, फिर रीस्केलिंग हो रही है, फिर बाकी चीज़ें हो रही हैं। एट द एंड हमारे पास जो है यहाँ पे ड्रॉप आउट लेयर है which is actually turning off twenty percent of the neurons, ठीक है, जिसकी वजह से हमारे जो ट्रेनेबल पैरामीटर्स हैं, अगर आप गौर करें अभी भी थ्री मिलियन है, मिलियन है। लेकिन अगर मैं पिछली समरी पे जाऊं and maybe we can see the difference now if it's possible, उनतालीस उनानवे दो सौ पचासी, मैं बस देसी तरीके से मैं याद रखता हूँ। सो लेट मी सी, अगर हमारे पास ड्रॉप आउट लेयर की समरी के बाद टेक्स्ट एडिटर में इसे ओपन करें, नहीं, पैरामीटर्स वही हैं हमारे पास, so there is no change in the parameters. अब हम आगे चलते हैं। यहाँ पे मैं दस ई पॉक्स के साथ अगर इसे दोबारा से ट्रेन करता हूँ, we will see the difference. लेकिन मैंने पहले ही पंद्रह पे किया हुआ था and here were the results. तो पहले से कई गुना ज़्यादा अच्छे रिजल्ट हो गए थे, ठीक है, पंद्रह ई पॉक्स के ऊपर। लेकिन मैं इसको क्या करता हूँ, अब चलें मैं इसको पंद्रह ई पॉक्स ही कर देता हूँ और सारा कुछ वही है। वर्बोस मैंने ज़ीरो जानबूझ के की हुई है। I will run this model और ये जनाबे वाला पंद्रह इपॉक्स पे रन करेगा and it will do a lot of things, जिसमें रीस्केलिंग भी है, ड्रॉप आउट लेयर भी है, and there are many other things which are going on here. ठीक है, ईपॉक्स नहीं मुझे नजर आएंगे because I have turned off the, the verbose. Verbose क्या होती है आपको भी पता है कि आप डेटा को बेसिकली, अ, जो प्रिंट आउट होनी होती हैं चीज़ें उन्हें आप रोक सकते हैं। सो, हमारे पास बेसिकली ये मैंने काम क्यों किया है, रीज़न ये है कि मेरे जीपीयू के अंदर थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, based on that it was showing me something different. ठीक है, तो अब ये मॉडल जैसे मेरे पास ट्रेन होगा then I can show you कि किस तरीके से हमारे पास इसके रिजल्ट आते हैं। जैसे वो ट्रेन होगा हम इसको विजुलाइज करेंगे ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन एक्यूरेसी को। मैं दोबारा से यहाँ पे पंद्रह बाई चार कर लूँ इसे, क्योंकि हमने पिछले वाले में भी ऐसे किया था। मैं इसको दोबारा से रन करूँगा और आप देखेंगे कि आपके पास ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन एक्यूरेसी कुछ इस तरीके से चल रही है। पहले हमारे पास प्लॉट किस तरीके का था, यानी कि वैलिडेशन कहीं पे थी, ट्रेनिंग कहीं पे थी। अब they are quite near to each other. ये हमारा मॉडल ट्रेन हो चुका है जनाबे वाला, और इस मॉडल को ट्रेन होने में पंद्रह इपॉक्स के साथ बावन, बावन सेकंड लगे। मैं इसको रन करता हूँ एंड हियर यू गो, ये जनाब आपका मॉडल है। And now you can see कि आपकी ट्रेनिंग एंड वैलिडेशन एक्यूरेसी में फ़र्क ज़रूर है अभी भी, लेकिन this is not a difference जो पहले था। पहले बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा था, but now you can see कि जैसे जैसे हम ईपॉक्स बढ़ा रहे हैं फ़र्क ज़्यादा हो रहा है। But still if we can look into the parameters here, तो अब आपकी ट्रेनिंग एक्यूरेसी पचासी फीसद थी और आपकी वैलिडेशन एक्यूरेसी सत्तर हो गई है। सो अब इनका फ़र्क कम हो गया है। ठीक है, सो ये रेगुलराइजेशन का ये फ़ायदा होता है कि you can actually train the model in a way कि आपकी एक्यूरेसी बढ़ गई है यहाँ पे और लॉस जो है वो भी कम हो गया। तो ये छियासठ फीसद से सत्तर हो गई है और ये निन्यानवे से या सौ फीसद से पचासी हो गया। So that's what we can do here. और अगर आप चाहें तो अगर अभी भी आपका मॉडल जो है वो थोड़ा सा ओवरफिट हो रहा है, you can actually do another thing, another round, और आप ड्रॉप आउट लेयर को इंक्रीज कर दें या रेगुलराइजेशन यूज़ कर लें एल टू या एल वन को। ठीक है, समझ आ गई बात की? एक बात जो मैं यहाँ पे फिर दोबारा क्लियर कर दूं, यहाँ पे, यहाँ पे आप क्या करते हैं, टर्न ऑफ करते हैं ड्रॉप आउट लेयर के साथ न्यूरॉन्स को। ड्रॉप नहीं करता ये, ड्रॉप का मतलब होता है आउटपुट्स को ड्रॉप कर देगा, टर्न ऑफ कर देगा न्यूरॉन्स की आउटपुट्स को। So that's what we are doing here. यहाँ पे जनाब हमने क्या किया, मॉडल ट्रेन कर लिया, ये इसकी एक्यूरेसी आ गई। अब हम न्यू डेटा को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। यहाँ से हमने डेटा उठाया सनफ्लावर का, इसको मैं रन करता हूँ and now it's actually downloading the data और उसको फिर बाद में प्रिंट कर देगा मेरे पास। And then we will see कि हमारे पास किस तरीके से ये आ रहा है। This image most likely belong to sunflowers with a thirty three zero percent confidence, ठीक है। And this is how you can see the prediction. हमने एक तस्वीर उठाई और हमें पता था ये कि सनफ्लावर है और हमने प्रेडिक्शन इसकी करवाई एंड इट वर्कड वेल, ठीक है। So this is how you can predict future images as well. तो आप किसी भी फूल की तस्वीर लेके इस मॉडल के साथ यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे एट द एंड इन्होंने tensorflow लाइट का बताया हुआ है। tensorflow लाइट क्या है? ये एक सेट ऑफ टूल है that enable on device machine learning by helping developers run their model on mobile, embedded and edge devices. यानी कि ऑन मोबाइल यूज़ करने के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। आप अपने मॉडल को डायरेक्टली tensorflow लाइट के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। लाइट मतलब हल्का फुल्का, अच्छा सा, भोला सा, प्यारा सा मॉडल, और उसको आप सेव कर सकते हैं इस तरीके से ताकि वो मोबाइल डिवाइसेस के अंदर एज इट इज़ यूज़ किया जा सके। सो मकसद क्या है इसको करने का कि इस तरीके से जब आप अपना मॉडल सेव करेंगे ना, then you don't need to do any kind of training. आप सिर्फ इसे लोड करेंगे और प्रेडिक्ट करेंगे, that's it. You need, you need only this code जो प्रेडिक्शन के लिए यूज़ होता है, ठीक है। सो आप इससे ऐप बना सकते हैं कि मोबाइल से किसी भी फ्लावर की तस्वीर बनाएं, हम आपको बताएंगे कि वो फ्लावर कौन सा है। ऑब्वियसली जिस डेटा पे ट्रेन है वही पांच फ्लावर्स हमारे पास होने चाहिए। मैं इसको रन करता हूँ और जैसे मैं रन करूँगा यू विल सी अ जादू। वो जादू क्या है, यहाँ पे model dot T F lite की एक फाइल बन गई है and this file is T F lite model which can be used on mobile devices. और जैसे ही आपने इसको यूज़ किया then you can also run that model dot T F lite file और उसको आप इस तरीके से इजीली लोड करेंगे। ये मैंने लोड किया, ये मैं इस तरीके से उसको प्रिंट कर सकता हूँ और देख सकता हूँ कि कौन-कौन सी सिग्नेचर लिस्ट है इसके अंदर। And then actually I can use this to classify things और यहाँ पे प्रेडिक्शन के लिए यूज़ कर सकें एंड देन आप प्रॉपर बता सकते हैं उसी मॉडल को यूज़ करके कि कौन सी प्रेडिक्शन हुई है। सो ये एंड पे थोड़ा सा काम है हमारे पास tensorflow लाइट का, and we can actually use TensorFlow Lite to save the model and also to reuse the model in different way. यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि कन्वोल्यूशनल neural network कैसे काम करता है by using different kind of models inside TensorFlow. अभी transfer learning नहीं आई, मैंने बेस बना दिया आपको कि यहाँ तक आप देखें हमने कोई भी transfer learning यूज़ नहीं की, बट transfer learning कहाँ पे आती है? ये जो हमने इतना ज़्यादा काम किया, ट्रेन किया, ड्रॉप आउट किया, ये किया, वो किया, we can directly use a model taken from TensorFlow mobile net version 2 और समथिंग लाइक दैट, और हम अपना पूरे का पूरा मॉडल को ट्रेन करके एक्यूरेसी को 90% से भी ऊपर लेके जा सकते हैं। अब एक टास्क आपका है, मैं यहाँ पे आपको लिख देता हूँ एट द एंड, यहाँ पे लिखता हूँ असाइनमेंट अलर्ट के नाम से। असाइनमेंट, असाइनमेंट ये है, Please use any image pre-trained model on this network and increase the accuracy on validation dataset. ये आपकी असाइनमेंट है जी, ये आपने इंशाल्लाह करके इसको सबमिट करवाना है। लेकिन transfer learning के ऊपर जो लेक्चर अभी मैं आपको सिखाने वाला हूँ वो ये सारी चीज़ों पे बेस करेगा और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि transfer learning लाइव कैसे की जाती है। तैयार हैं? तैयार हैं? चलें अभी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।